बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो जनाब आज जो चीज़ मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो है चीट मील, यानी कि वीकेंड्स पे खाने वाले ज़बरदस्त किस्म के एग स्टफिंग वाले पराठे। तो इन एग स्टफिंग वाले पराठों को अपने वीकेंड्स पे बनाएं और चार चांद लगाने जनाब। इसमें चीज़ भी फिल होता है, एग भी फिल होता है और ये बहुत ही मज़ेदार बनते हैं और इनको बनाना है बहुत ही आसान। तो चलिए आइए शुरू करते हैं बनाना। तो सबसे पहले आप इसके अंदर दो कप चना हुआ Maida ले लेंगे। जी जनाब, मैदे से बनाएंगे और मैदे से ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। उसके बाद मैंने इसके अंदर शामिल किया था तकरीबन हाफ़ टी स्पून नमक। जो नमक डालते हैं वो ज़रूर शामिल करें आटे में, जो नहीं डालते स्किप कर दें। उसके बाद इसके अंदर मैंने शामिल किए थे दो चम्मच घी के। जी जी, घी इसको बहुत क्रिस्पी बना देगा। याद रखिएगा जब आपने पराठे को सही क्रिस्पी बनाना होता है तो उसके आटे में घी ज़रूर मिलाया करें। इसको मिला लेने के बाद आपने इसको मिक्स कर लेना है सारा और हाफ़ कप पानी या जितना भी पानी आपको ज़रूरत हो वो डाल के आपने सॉफ्ट dough बनाना है। मीडियम टू सॉफ्ट dough बनाइएगा, इसका dough सख्त मत बनाइएगा। अच्छे तरीके से इसको गूंद लीजिएगा और पेड़े की फॉर्म में इस तरह ये बन जाएगा। जब ये इस तरीके से बन जाए, ये देखें सही सॉफ्ट किस्म का dough मज़ेदार सब बन गया है। इसको फिर हम दस मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे, जैसे कि हमारा आटे को रेस्ट देते हैं। थोड़ा सा इसके ऊपर पानी लगाएंगे ताकि इसकी क्रस्ट सख्त ना हो जाए। चलिए जी, अब ये रेस्ट पे जा रहा है जी दस मिनट के लिए। उतनी देर में हम इसकी Filling तैयार करते हैं। जनाब मैंने दो अंडे ले लिए थे। उसके बाद ये देखिए onion से चॉप, tomatoes थे, green chillies थी और धनिया था फ्रेश फ्रेश ग्रीन ग्रीन। ये सब चीज़ें आपने चॉप कर लेनी है और अंडों के अंदर इसको मिक्स कर देना है कुछ इस तरीके से। अब आप इसको मिक्स कर लेंगे। बाकी स्पाइसेस आपकी मर्ज़ी के हैं जनाब। इसके अंदर मैंने नमक शामिल किया था, काली मिर्च डाली थी और बस साइड पे रख दिया था। अब ये दस मिनट के बाद हमारा आटा बिल्कुल रेडी था पेड़े बनाने के लिए। ये देखिए ज़बरदस्त। अब मैंने इसके जी दो पेड़े बना लिए थे, तीन भी बना सकते हैं। छोटा बड़ा पेड़ा बनाना है, छोटा बड़ा पराठा बनाना आपकी अपनी मर्ज़ी पर है जी। ये देखें जी, इसको अच्छे तरीके से आपने गूंद लेना है दोबारा से और ये देखें मज़ेदार सा सॉफ्ट dough तैयार हुआ है। ठीक है जी, अब इसके बाद आपने पेड़े बना लेने थे इसके। ये देखें जी, ऐसे करके पेड़े बना लें। उसके बाद इसको बेल लें। आज हम बनाएंगे जी चकोर किस्म के पराठे। चकोर पराठे मेरी दादी की याद मुझे दिला देते हैं। जब हम छोटे होते थे तो वो हमें चकोर पराठे खिलाती थी, तो मैंने सोचा आज इनको शेप दूसरी दे देते हैं। ये देखें जी, घी अप्लाई कीजिएगा जैसे कि आप नॉर्मली हर पराठे पे लगाते हैं उसका पेड़ा बनाते वक्त। अच्छे तरीके से जब सारी तरफ घी लग जाए इसके ऊपर आपने फ्लावर डस्ट कर देना है। ये देखिए जी, कुछ इस तरह। फ्लावर डस्ट करने से क्या होता है कि जी लेयर्स खुलकर सामने आती हैं, जितने भी आपने वर्क बनाए होते हैं पराठे के, जो आपने शेप बनाई होती है वो। अब फोल्डिंग देख लीजिएगा, एक तरफ से ऐसे, दूसरी तरफ से ऐसे, फिर नीचे वाली साइड ऊपर और फिर ऊपर वाली साइड नीचे, कुछ इस तरह से। एक बात याद रखिएगा, जब भी आप warqi पेड़े बनाएं, पराठे बनाएं, जो भी बनाएं, उसकी dough को और उसके पेड़े को जब आप रेस्ट देते हैं तो वो उसकी लेयर्स खुलकर सामने आती हैं, बहुत अच्छे पराठे बनते हैं, क्रिस्पी बनते हैं।
इसको मैंने टेन मिनट्स रेस्ट पे रखा था, उसके बाद मैंने इसको चकोर ही बेल लिया था कुछ इस तरीके से। मोटा बेलिएगा, पतला बेलेंगे तो स्टफिंग के डालने के बाद ये फट जाएगा बेलने में। ये देखें जी, ये अंडे डाल दिए मैंने जो बनाई थी स्टफिंग। उसके बाद मैंने चीज़ डाल दिया इसके अंदर। ये देखिए जी, फ्रेश coriander ऐड किया है और इसको उसी तरह चकोर फॉर्म में आपने बंद कर लेना है ऐसे करके, और बहुत हल्के हाथ से इसको बनाइएगा चकोर। अब आपने एक जी तवा ले लेना है, उसके ऊपर हल्का सा घी अप्लाई कर दीजिएगा ताकि आपका जो पराठा है वो स्टिक ना हो जाए और जला हुआ ना बने। हल्का सा लगाएंगे। उसके बाद इसके ऊपर मैंने पराठा डाल दिया था और बिल्कुल स्लो फ्लेम पर आपने इसको बनाना है ताकि अच्छे तरीके से इसकी लेयर्स खुलकर सामने आ जाएं। ये देखिए जी, कुछ इस तरीके से बिल्कुल स्लो फ्लेम पे मैंने इसको पकाया था। घी शामिल किया था नीचे की तरफ भी ऊपर की तरफ भी, और हल्का गोल्डन ब्राउन हो गया था तो मैंने इसको टर्न कर लिया था। यकीन जाने ये इतना क्रिस्पी बनता है, ऐसे लगता है जैसे कि आपने पैटीज़ का dough खाया है। वो इतना सॉफ्ट बनता है, क्रिस्पी होता है, मज़ा आ जाता है इसकी लेयर्स खा के। ये देखिए जी, कुछ इस तरीके से। आप लोगों ने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि आप लोग वीकेंड्स पे क्या-क्या बनाते हैं। हमारे घर में तो जी पराठे बनते हैं, रोगनी नान बनते हैं। ये देखें कितना ज़बरदस्त कलर आया है ना। और नीचे वाली साइड को भी अच्छे से पका लेंगे, ये देखें, और कुछ इस तरह से ही निकल आएगा क्रिस्पी और क्रंची। उसके बाद मैंने इसकी कटिंग कर ली थी। आप अपनी मर्ज़ी से अपनी डिज़ायर्ड शेप में इसको काट सकते हैं कुछ इस तरह से। ये देखिए, इसके मैंने कर लिए थे फोर पीसेस ताकि इसको मैं अच्छे तरीके से डेकोरेट कर सकूं और आपको अंदर की लेयर्स भी दिखा सकूं। ये देखें जी, वाह वाह, ज़बरदस्त है ना। चीज़ शामिल नहीं करना चाहते तो ना कीजिएगा, egg शामिल कर लीजिएगा, चिकन भी शामिल कर सकते हैं और कीमा भी शामिल कर सकते हैं। फोल्डिंग इस सब पराठों की एक सी होती है। ये देखें जी, क्रंची क्रिस्पी है ना, मज़ेदार। मुझे आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है, स्पेशली नए आने वालों ने, कि मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लग रही हैं। मेरी रेसिपीज़ को जब आप ट्राई करते हैं, अच्छा आउटकम आता है, तो मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखा करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर किया करें और इस तरह से egg रख के इस पराठे को खाया करें और इंजॉय किया करें। <laughs> तो चलिए जी, मुझे दुआओं में याद रखिएगा, लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।